हेलो प्रेस्स कैसे हैं आप सब आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूटूब चैनल में तो आज हम आप लोगों के लिए आलो भिंडी का सबजी लाए हैं तो आप मेरा समान देख सकते हैं हम मिक्सी में लसुन और प्याज का पेश्ट तियार कर लेते हैं हमारा कराही भी ग्रम हो चुका है देखिये मसाला भी हम त्यार कर लिए हैं थोड़ा सा तल इसमें हम ऐड करेंगे और भिंडी को अच्छे से भूरेंगे माशाला भी त्यार कर लिये हैं माशाला आप देख सकते हैं देख सकते हैं थोड़ा सा तेल और हम एड़ किये हैं तेल बहुत कम डाले थे तो थोड़ा सा और एड़ किये हैं और जटपट में हम आपको सब्जी बना कर दिखाते हैं बहुत ही सिंपल तरीका से अब बिल्कुल मचली एस्टाइल में तो आप हमारे वीडियो में बने रहे है मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरा भिंडी भी तब तक भूना गया है तब तक भिंडी को हम अच्छे से निकाल लेते हैं थोड़ा सा तेल इसमें हम और एड़ करते हैं क्योंकि हमको आलू भी भूजना है आप मेरा भिंडी देख सकते हैं कितना अच्छा से फ्राइब हो चुका है अब हम आलू को भी अच्छे से पका लेते हैं देखिए अब इसमें हम माशाला एड़ करते हैं और देख सकते हैं मंसाला को हम कितने अच्छे से उसमें हम मिला रहा हैं देखिए मेरा मसाला भी भुना गया है तेल बिल्कुल छोड़ रहा है तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहे हैं मेरा पूरा वीडियो देखिए इसकी मत कीजय देखिए आलु भी पॉक चुका है मेरा पूरा वीडियो देखिएगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा अब इसमें हम भिंडी एड़ करते हैं देखिए हम भी भिंडी इसमें हम डाल चुके हैं अब भिंडी को भी अच्छे से भूनेंगे मसाला के साथ ताकि उसके अंदर में पूरे मसाला जाए हम भिंडी भी अच्छे से स्वादिष्ट बने अब इसमें हम थोड़ा सा सेर्सो पॉर्डर लेंगे देख सकते हैं दो चमस सेर्सो पॉर्डर लेके इसको भी हम अच्छे से भूनेंगे हम दो ही चमस लिए हैं ज्यादा हम नहीं डालेंगे सेर्सो पॉर्डर यह सेर्सो का प पॉर्डर है तो पॉर्डर डालिए वह आपके हिसाब से है आप हम इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करते हैं मेरा भुना गया था पानी आप अपने हिसाब से एड़ कीजिए कम यह ज्यादा और बहुत ही कम टाइम में हम आपको बना कर दिखाए हैं तो देखिए हम सब्जी बना कर ले आए हैं आप लोगों को टेस्ट करवाने के लिए आप लोग टेस्ट करके कॉमेंट में जरूर बताईए कि हमारा सब्जी कैसा लगा और न्यू न्यू वीडियो लेके हम आते रहेंगे तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें और फॉल सपोर्ट कीजिए आपका सपोर्ट का बहुत ही जरूत है और बहुत ही प्यार से हम बना कर लाते हैं आप लोगों के लिए तो टेस्ट करके कॉमेंट में जरूर बताईएगा